हेलो दोस्तों मैं हूँ सुनील अरोरा इस वक्त मैं वडोधरा गुजरात के रेल्वी स्टेशन पर खड़ा हूँ देखने के लिए क्या हला था यहां पर यह बिका के नहीं बिका मेरे बहुत सारे दोस्त है पंजाब में वाटसाप ग्रूप बना हुआ है पड़े लिखे लेक्षरार है अच्छी अच्छी पोस्टों पर हैं सब बोल रहे हैं कि मुद्दी ने देश बेच दिया मुद्दी ने एरपोर्ट बेच दिये स्टेशन बेच दिये मैंने बोला चलो देखते हैं यार क्या बेचा कितना बेचा यहां अगर देखा तो यह station तो पहले देखा हुआ मेरा लेकिन अब बहुत साबसुतरा दिख रहा है शायद बेच दिया हो इसलिए साबसुतरा कर दिया गया हर तरफ से वो पहले वाला कचरा पहले वाला वो जो बतिन तिजामी थी नहीं थी सब कुछ जो लेंद अच्छी थी, साफाई थी, कलर किया हुआ था कचरे का एक टुकड़ा नहीं देखा मैंने ऐसे मैंने रेलवे काउंटर देखे जो पहले हमने कभी सोचे भी नहीं थे मैंने सोचा शयाद बेजी दिया यह तो एरपोर्ट लग रहा है स्टेशन ऐसे थोड़ा होते हैं इंडिया के इंडिया के तो स्टेशन में दक्कम दक्का गंदगी ठूके कचरा पशाब की बास होते ऐसे लोग देख रहे थे टेन कौन आएगी कौन जाएगी यह ऐसा बड़ा सारा डिस्पले देखा मैंने महरान हो गया यार वहाँ पर किसकी फोटो देखे कि वटसअब करो गर कचरा दिखाई दे क्यों वटसअब करे कचरा तो हमारा अधिकार है कचरा ना होए तो हम कांगरसियों को मजे नहीं आते कांगरसियों इस देश पे राज करते रहे हैं और कचरा जनम से ददिकार है पहली बार मैंने लाइफ में देखा कि किसी स्टेशन पर अपाहिजों के लिए अलग से रास्ता बना हुआ है हैंडिकैप्ट का जैसे फॉरण में हम देखते थे ना तो सोचते थे इंडिया में ऐसा क्यों नहीं है इंडिया में दक्कम दक्का बचारे आपाहिज लोग जो हैंडिकैप्टा दिव्यांग बाई जो हमारे जनको दिव्यांग नाम दिया गया उनके लिए लिफ्ट अलग से लगाई गई तो मुझे लगा ये खर्चा इतना मोदी क्यों कर रहा है कहां से पैसार इतनी सफाई क्यों कर रहा कर क्या करवाई जा रही है इस टेशन बेच दिया शाहिद इतनी लिफ्ट क्या करनी है या हम लोग तो गरीब लोग हैं हम तो समान उठा के वैसे ही सर पे लेके जाने वाले लोग हैं जब से देश जाद हुआ हम तो ऐसी जी रहे हैं जो अंगरेज छोड़ के गए थे वैसे ही जी रहे हैं है प्लेटवाम दिखा तो इतने साफ सफ़ाई लगा ही नहीं ही हुए हमारे देश का सब्सक्र नहीं थे हमको पर इतने आगे चिन्हों जिंदिगी में सद सद आट यो उनको सब्सक्रिय वर्षय मां होता है क्यों सापसफाई करा रहा मोदी का मोदी की का वाणा है यहाँ पर हमारे ऐसा होता जब कोशो मंत्री दौरा करता तब सापसबाई उती है लेकिन यह तो लोग लोग हर वक्त सापसपाई रखने लगे। कि इसे कितना करच्चा हो रहा है जो कितने साफ सफाई कर रहे हैं काम कर रहे हैं इतना रोजगार लोगों को दिया गया लोग लगे हुए काम पर हुआ है हम इस आज़त के नहीं है वो दीजी हम तो कचरे में रहने वाले लोग हैं जब से देश अजाद हुआ हमने कच्रा इक मिला हमको तो कि मुझे याद एक पर रेल्वे स्टेशन पे 15 साल पहले की बात होगी मेरा बच्चे पो ट्वालेट आई तो मा उसको ट्वालेट में लेकर गया तो बच्चा उल्टी जासी होने लगी थी मेरी और उसकी टटी पर टटी टटी पर टटी पर टटी पड़ी होई थी यह देखो, यह भी रिटारिंग रूम है, पर इसी वालों के लिए है यह भी बहुत अच्छा है पहली बार बच्चों के लिए अलग से एक बॉक्स रूम बना हुआ है ऐसो इंडिया में संबब है ये कोई कौए सा देश में आगए बारत में तो अपनी होता ना बारत तो गरीब देश जा रहा है कि इसने सारे डॉस्ट बीन लगा दिये गए इसे डानी की फैक्टरी के डॉस्ट बीन तो नहीं उसको फाइदा करने के लिए लगाए हो यह आम सा आम लोगों के लिए जो सिलिपर के लासा उनका यह वेटिंग रूम मैंने देखा यह भी बहुत साफ किया हुआ इ इतने साफ ट्वाइलेट नहीं हमारे देश में साफ ट्वाइलेटे नहीं चलती हैं हम तो बही जब से जादी मिली है कॉंग्रिसियों ने जो गंद दिया उसी को हम जी रहे थे इतने साफ रेल्वेस्टेशन अच्छा कांग्रिसियों के गर देख लो बहुत साफ सुत रहे पर देश गंदा करते थे वो मुद्धी जी ने गर चाहे नहीं बनाया देश साफ करने लिख ले हुए हैं इतनी चमक चमक दमक चमक मुद्धी जी क्या कर रहे हो कि यह बहुत पराणा मैंने देखा यह कांटा बहुत पराणा ग्रेज्जों के समय का लेकिन साथ ही दिखो मॉल जैसी मॉल में ऐसकेलेटर होते न यह रेलिवन स्टेशन है उद्धरा का गुजरात का मुद्धी जी हम तो भई सर पर समान उठा के लेकर जाने वाले क्यों हमको इतना बिगाड रहे हो या इसकेलेटर लगा के क्यों हमारा बला कर रहे हो क्यों स्टेशन बेच रहे हो यह स्टेशन बेचा नहीं है यह मेंटेनिस किया हुआ है अंगरिसियों को इसको बेच ना बोलते हैं शरम करो गद्धारो शरम करो